यदि आप रोज की सबजियों को खाते खाते बोड़ हो गए हैं तो बनाएए एकदम नई और अनोखी रेश्पी आपने केला और कठल का कुपता खाया होगा गोबी और लौकी के कुपता भी आपने जरूर बनाया होगा पर आज हम बनाएंगे तिल के कुपते जो सायद अभी तक आपने नहीं बनाया होगा तो वीडियो को अंति तक देखिएगा और पसंद आये तो लाइक कीजिएगा नमस्कार मैं संगीता स्वागत है आप सभी का हमारी रसोई में तो चलिए बनाते हैं तिल के क्रेमी कौपते यहां मैंने लिया है सफेद तिल जो वजन में करीबन एक सो ग्राम है इसे हम दो से तिन घंटे के लिए पानी डाल कर भीगो देंगे एक चम्मच से इसे मिला लेजे नहीं तो तिल जो है पानी के उपर उपर रह जाएगा साथ ही हम लेंगे दो या तीन छोटे चम्मच मुंगफली के दाने इसमें भी हम थोड़ा पानी डाल कर इसे भी दो से तिन घंटे के लिए भिगोएंगे दो से तिन घंटे में ही ये अच्छे से फूल जाएगा आप देख सकते हैं ये ग्राइंड करने लायक हो गया है मुंग फली भी अच्छे से फूल गया है तो इसे ग्राइंड करने से पाले हम इसके छिलकों को इस तरह से उंगलियों से लगर कर हटा देंगे अब हम इसे एक मिक्सी जार में डाल कर एकदम फाइन सा पेस्ट बनाएंगे ग्रेवी के लिए इसके छिलकों को मैंने हटा दिया है एकदम वाइट सा अच्छा सा पेस्ट बनके तयार हो गया मुंग फली का अब हम इसी जार में तिल को भी डाल देंगे और इसे भी ग्राइंड कर लेंगे इस तरह से अब हम इसे एक बावल में ट्रांसफर कर देते हैं इसमें डालेंगे एक छोटा चमच नमक, आधा चमच हल्दी पाउडर और आधा चमच ही लाल मिर्श पाउडर इसे डाल कर अच्छे से मिक्स करेंगे यह अच्छे से मिक्स हो गए आब हम इसके कौफते बनाएंगे तो कौफते बनाने के लिए हम गैस पर एक कढ़ाई चराएंगे और गरम होने पर उसमें डालेंगे दो से तीन बड़े चमच तेल इसे हम deep fry नहीं करेंगे बलकि थोड़ा सथेल में fellow fry करेंगे तो इस तरह से हम अपने पसंद के साइज के अनुसार चोटा-चोटा तिल का कुपता बडी तयार कर लेंगे पुलट-पुलट कर इसे golden brown होने तक fry करेंगे इस तरह से हम सारा कुपता बरी तयार कर लेंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे अब हम इसकी ग्रेवी तयार करते हैं तो उसी कढ़ाई में हम दो बरी चम्मच और तेल डालेंगे जब ये गरम हो जायती इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे इसे चटकने देते हैं फिर इसमें डालेंगे हम मीडियम साइज के दो प्याज बारिक कटे हुए मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे सौप्ट होने तक पकाएंगे और दो हरी मिर्ज को इस तरह से लंबे टुक्रों में काट कर भी इसमें आड़ कर देंगे स्वात के अनुसार नमक हल्दी पाउडर धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच मिर्ज पाउडर एक चम्मच और एक छोटा चम्मच चीरा पाउडर इन सब को हम अच्छी सी खुस्वू आने तक फ्राई करेंगे जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे एक मेडियम साइज का टमाटर बारिक कटा हुआ इसे भी हम हलका सा सौफ्ट करते हैं इन मसालों के साथ जब ये थोड़ा सौफ्ट हो जाए तो हम इसमें डाल देंगे मुंगफली का पेष्ट जिसे मैंने ग्राइंड करके रखा था इस तरीके से ग्रेवी बनाने से बहुत ही टेस्टी और एकदम क्रीमी ग्रेवी तयार होती है एक बार आप इसे जरूर ट्राइ करिएगा मुंगफली का पेष्ट डालकर हम इसे दो से तीन मिनट तक फ्राइ करेंगे जब तक की ओयल सेपरेट ना होने लगे अब हम इसमें डाल लेंगे बारी कटेवे हरी धनिया की पती इसे डालकर एक मिनट तक और फ्राइ करते हैं फिर हम इसमें डालेंगे दो चमच मलाई डेली का जो हम दूद लेते हैं उसके उपर जो मलाई जमती है वही मलाई है यह इसे ग्रेवी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है एकदम ग्रेमी लूग आएगा ग्रेवी में अच्छे से फेट कर हम इसे तयार मसाले में पानी डाल देते हैं तो जिस जार में मैंने तील और वेदाम पीशा था उसी में थोड़ा सा पानी डालकर उसे मिला के इसमें डाल देंगे थोड़ा और पानी डालते हैं जितनी ग्रेवी हमें चाहिए उस अनुसार से हम इसमें पानी आइट करेंगे अब हम इसमें डालें एक छोटा चमच गरम मसाला पाउडर अब हम इसे कवर कर देते हैं और मीडियम फ्लेम पर पांच मिनट तक पकने देंगे अच्छे से इसमें उबाल आ गया है ग्रेवी हमारा पक चुका है अब हम इसमें अपना कुपता बरी को डाल देते हैं इसे डाल कर हम सिर्फ आधे मिनट तक पकाएंगे और फिर गैस को आफ कर देंगे हमारा एकदम टेस्टी क्रेमी कोपता बनके सर्व करने के लिए तयार है इसे आप रोटी, चावल, पराठे, पूरी किसी भी चीज के साथ खा सकते हैं आप इसे एक वर जरू ट्राइ करिए और अपने अनभव हमारे साथ सेर कीजे और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे वीडियो को आँठ तक देखने के लिए धन्यवाद